हेलो दोस्तों, आज हम बहुत ही प्यारा सा पुसाग, फ्लावर से भरा हुआ पुसाग बना कर आप लोगों के लिए लाए हैं, जो देखने में देखें काफे खुबसूरत है, इसे आप पांच नंबर के कानहजी को बना सकती हैं, ऐसे आप जितने नंबर के कानहजी का भी ब बनाना चाहती हैं, चोली और ये बेस दोनों तयार कर लें उतने नंबर के कानहजी का और फिर आप इसे बना सकती हैं, तो यहाँ पर ये हम पांच नंबर के कानहजी का बनाए हुए हैं, आए देखते हैं कैसे बनता है, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम इस तरह का फ्ला कावर तयार करेंगे तो चलिकले हम सबसे पहले इसे बनाना जान लेते हैं कि इस बनाने के लिए हम इस तरह से उंगूलियों कर और से k Yukriya की मदद से आधर से बनाएंगे हम यहाँ पे तीन जीन बना लएंगे एक तो त personalities aq अब इसी के अंदर हम डवल कुरूशिया बनाते चले जाएंगे 18 डवल कुरूशिया हम बनाकर तयार कर लेंगे अभी दो हो गया कि अब हमारे पाश्वा एक दो ती जार पाँ छे साथ आज नौट से ग्यार एक यारा बन चुका है कि अब कर दो कि अब कि अब कि अब यह रहा सत्र और एक और ले लेते हैं 18 डवल कुरूशिया सत्र या अठार आप बना सकती हैं आपर डवल गुरूशिया अब इसे हम tight कर लेंगे tight करने के बाद यहां लाकर जोड लेंगे इस तरीके से यह इस तरीके से बनकर त्यार हुआ आपका अब हम यहाँ chain लेंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 chain लेने के बाद एक बीच करके दूसरा पे हम मुप को डालेंगे और देखे यह यहाँ पे इसे जोड देंगे लाकर यह हो गया अब 3 chain बनाएंगे 1, 2, 3 फिर से एक बीच करते हुए अगले chain पे लाकर जोड़ेंगे फंदे लेके भी जोड सकते हैं और बिना फंदों का भी जोड सकते हैं फिर से 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 3 chain 1, 2, 3 एक बीच करते हुए देखे अभी हमारा 5 chain दो बार हुआ है हमें 5 chain 4 बार करना है 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3 अब देखे अगर आप 17 chain लेती हैं तो यह एक चेन नहीं रहेगा तब आपको इसे यहां लाकर जोड़ना होगा और हम चुकी 18 chain लिए हुए है तो एक बीच करते हुए यहां पे लाकर हम इसे जोड़ सकते हैं देखे अब यह देखे 5 जो हम chain बनाए वो 4 जगह बन कर तयार हुआ और 3, 4 जगह बन कर तयार हुआ तो यह इस तरह से तयार होगा अब इस पे लाकर हम इसे जोड़ लेंगे इस तरीके से और 3 chain बनाएंगे एक, दो, तीन अब यहां पे हम 5 डवल कुरूशिया बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच देखिए 5 डवल कुरूशिया बना लेने के बाद में अब फंदे लेंगे हम और 3 का एक करेंगे यह हो गया अब यहां लाकर हम इसे जोड़ देंगे यह हो गया फिर से फंदे लेंगे और यहां पे लाएंगे तीन का एक करेंगे अब देखिए हम 5 डवल कुरूशिया हम फिर से बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और यह रहा पांच अब फिर से हम तीन का एक करेंगे यह हो गया अब यहां लाकर इसे जोड़ेंगे फिर फंदे लेंगे तीन का एक करेंगे इस टार्टिंग जो हम करेंगे तीन का एक से करेंगे और फिर से पांच डवल कुरूशिया बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच अब तीन का एक करेंगे यहां लाकर जोड़ेंगे फिर से फंदे लेंगे तीन का एक करेंगे पांच डवल कुरूशिया इसी इस्थान पर बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, यह रहा पांच डवल कुरूशिया अब तीन का एक करेंगे यहां लाकर इसे जोड़ेंगे फिर से अब यह यहां कम्प्लिट हो गया इसे लाकर हम यहां पर जोड़ लेते हैं अब देखिए यह पहला आपका यहां पर बनकर तयार हो गया अब हमें करना क्या है इसे पलट लेंगे पलटने के बाद हम हुक को यहां पर डालेंगे इस स्थान पर डालेंगे और इसे यहां लाएंगे यहां पर निकालेंगे और यहां पे हम पाँच चेन लेंगे 1,2,3,4,5 इसे लाकर यहां पर जोड़ देंगे अब तीन चेन बनाएँगे 1,2,3 यहां लाकर जोड़ेंगे फिर से पाँच चेन बनाएँगे तीन चेन पाच तीन पाच तीन यहाला कर जोड देंगे तो यह हमारा यह जो आप देखरेंगे इसमें एक काच हम लगा लेंगे इसके बाद उनको कट कर लेंगे वो लाश्ट में भी आप कर सकती है अब देखिए यहाँ पर हमारा यह इस तरह से बन गया चार जगा फिर से अब इसे हम सिधा कर लेंगे, अपनी और घुमा लेंगे, सिधा कर लेंगे, एक चेन लेंगे, लेने के बाद यहां पर लाएंगे हम इसे, इस अस्थान पर लाएंगे, यहां पर लाएंगे, यहां पर लाएंगे, तो देखिए, इसके बाद हम तीन चेन यहां लिए, अब हम यहाँ पे साथ डवल कुरूसिया बनाएंगे यह एक हो गया यह दो हो गया तीन चार पांच छे और यह साथ तो यहाँ पे देखिए हम इस तरह से साथ डवल कुरूसिया यहाँ बनाएं अब हमें इस जगा पे जो तीन चेन हम लिए थे वहाँ लाकर इसे जोड़ देना है फिर से फंदे लेंगे फिर यहाँ पे हमें साथ डवल कुरूसिया बनाना है इसके बाद यहां लाकर इसे जोड़ देंगे देखिए इस तरह से यहां साथ बनाए यहां साथ बनाए अब यहां बनेगा साथ ठीक यह दोनों के बीच में और यह दोनों के बीच में तो यह चारों हम complete कर लेते हैं यह देखिए साथ डबल करूसिया बनाए हम चार यहां भी साथ डबल करूसिया चार अस्तान पर बनाए और यह पहले से हम पांच डबल करूसिया यहां पर बनाए अब हम धागा उनको यहां कट कर दिये हैं और इसे हम अंदर की ओर ले जाएंगे और इससे भी छोटा कर लेंगे ये हो गया इस तरह से ये अभी हमारा फिलाल बनकर तयार हुआ अब चलिए अब हम यहाँ पे ग्रीन कलर का उन जोड़ लेंगे क्योंकि हम यहाँ पे ग्रीन कलर से भी बनाए हुए है देखे अब हमें इसे यहाँ पे किसी भी अस्थान पे हम इसे इस तरीके से जोड़ेंगे देखे इस तरीके से जोड़ लेंगे जोड़ने के बाद चेन लेंगे हम पांच एक दो तेन चार पांच पांच चेन लेने के बाद यहाँ पे लाके इसे हम जोड़ेंगे फिर से पा चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच और इसे अब यहाँ पिला कर जोड़ेंगे, फिर से पांच चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच तो परते एक बार पांच चेन लेते हुए हमें जोड़ते चले जाना है पांच चिन अब यहां लाश्टी से हाला कर हम जोड़ लेंगे अब जितना भी हमारे पास था सब जगपे हम 5-5 चेन जोड़ चुके हैं अब इसे पलट लेंगे पलटने के बाद एक हम इस तरह से सीधा करते हुए एक चेन यहां पर लेंगे अब हमें देखिए क्या करना प्रतेग में हमें 5-5 डबल क्रोशिया बनाना है तो चलिए बनाते हैं एक दो तीन चार पांच देखिए पांच टबल कुरूशी हो गया अब इसे लाएंगे यहां इस ठंग से करेंगे और फिर इसे यहां इस तरफ जोड़ेंगे अगला में देखिए पांच चेन होने के बाद अगला में यह आप डायरेक्ट भी जोड सकती हैं जैसे की देख यहां पर पांच चेन लिए अब इससे हम यहां लाकर इसमें जोड़ लेंगे और लेकिन आपको अगर आप डारेक्ट जोड़ना चाहती हैं तो पांच के बाद आप इस तरह से यहां तीन का एक कर लें इस तरीके से ताकि यह थोड़ा सा यहां पर उपर से आते हुए नीचे की ओर चला है तो कली का रूप लेगा फिर इसे देखें तीन हैं हम लिए अगला में लाने के लिए तीन का एक कर लेंगे अब हम फिर से पांच चेन बनाएंगे पांच डवल कुरूशिया बनाएंगे एक दो तीन चार यह रहा पांच देखें पांच के बाद हमें फिर तीन का एक करना है इस चीज़ को हम ध्यान में रखेंगे इस तरह से तीन का एक फिर से पांच दे लेंगे अगला में लाने की समय में हम तीन का एक करेंगे यह इस तरीके से तो इसी तरीके से बनाते हुए हम पूरी गुलाई में इसे कंप्लीट कर लेते हैं तो इस तरह से देखिे, हम इसे पूरी गुलाई में बना कर यहाँ पर कम्प्लिट किये, कितना प्यारा लग रहा है यह फूल अब देखे, अब हमें करना क्या है, यहाँ लाकर इस से जोड़ लेंगे लास्ट में यहाँ पर जोड़ लिए, एक चेंग लेंगे अब हम उनको थोड़ा लंबा ही कट करेंगे, बड़ा ही कट करेंगे इस तरह से, देखिए इस तरह से हो गया, अब हमें ये नीचे की और ले आना है, अंदर की और, और इसमें हमें सुई यहां पे डालना है, देखिए सुई में हम भी सून को डाल लेंगे, इस तरीके से डालने के बाद इसे हम पीछे की ओर ले आएंगे इस ठंग से अगर आप दूसरा सुईधा का लगाना चाहते हैं लेकिन हम इसे यहाँ पे इसी से हम मोती यहाँ बीच का डाल लेंगे उपर उपर हम लगाएंगे इस तरीके से हमारा आगे की ओर पता नहीं चलेगा यह देखिए इसे कट कर लेंगे यह जो अलग से आपको दिख रहा है इसे हम कट कर लेते हैं अब इसमें हम यहाँ पे सुईधा को निकालेंगे अब एक प्यारा सा मोती हो जो आप डालना चाहती हो कलर से मिलता जुलता कलर से आप इसमें यहाँ पे डालें और इस तरह से इसे फिट कर लेंगे अगर आप चाहते हैं तो आप इसे पेश्ट भी कर सकती है लेकिन टाकना ज्यादा उचित रहता है खुलता नहीं है अगर आप दो रही है कपड़े को यानि कि जो भी चीज आप इससे बनाना चाहती है अगर आप इससे वास कर रही है तो आपका यहाँ पर यह मोती निकले क्योंकि अक्सर होता क्या है पेश्ट किया हुआ जो रहता है वह हमारा पानी में लगते हुए पानी में अगर पानी के संपर्क में आता है तो वह खराब होने लगता है और सुई धाग के मदद से अगर आप इसे सीलेंगी तो यह आपका अच्छा रहेगा तो चलिए इस तरह से देखे यह आपका बनकर तयार हो गया देखे देखने में कितना प्यारा लग रहा है यह फ्लावर तो इस तरह से हम बनाकर तयार कर लेंगे इस तरह से देखे हम यहाँ पे इतना फूल बनाकर इकठा कर लिए हैं अब यह बना लेने के बाद में आपको जितने भी नंबर की कानहाजी का पुसाग बनाना है आप उतने नंबर की कानहाजी का चोली बना लें जैसे कि हम यहाँ पे चोली बना के रखे हुए हैं देखिए इस तरह से चोली बना लेने के बाद यह घेरा बना ले इसका लिंक हम आप लोगों को description box में डाल देंगे हाला कि हम यहाँ भी आप लोग कोछे रासा बतला दें दिखिए चोली बन जाने के बाद में एक चेन से दो डवल कुरुसिया बनाएंगे इसके बाद ये पहला लाइन में फिर दूसरा लाइन में दो चेन बीच करेंगे और एक चेन से दो डवल कुरुसिया फिर तीसरा लाइन में तीन चेन बीच करेंगे चौथा लाइन में चार चेन बीच करेंगे इसके बाद एक ये फोर प्लाई का उन हो जाता है इसलिए यहाँ पे हमें अगला जो लाइन बनाए है इस पे एक डबल कुरूसिया एक चेन में एक डबल कुरूसिया बनाते चले गए है इसके अगले बार भी हम इसी तरह करते चले गए है अगर घेरा आपका ज़्यादा फैल रहा है तो फिर आप एक लाइन पूरा एक डबल कुरूसिया एक चेन में एक डबल कुरूसिया बनाते चली जाए तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस तरह का हम ये तयार कर लेंगे अब तयार कर लेने के बाद में देखिए हमें क्या करना है इस तरह से हम रख लेंगे रखने के बाद में जो भी प्लावर आपको पसंद है वो अपने इक्छा नुसार आप यहाँ पे सुईधागा के मदद से सिल सकती है जैसे कि इस तरह से आप डाल ले जो भी आपको पसंद है आप इस तरीके से डाल सकती है सजाते हुए एक दूरी तक देखे इस ठंग से अगर आप इसे और भी गरीब रखना चाहती है देखे इस तरह से तो आपका अगर निकल जाता है उतना इस पेस निकल जाता है जैसे कि देखे यहाँ पे एक छोटा सा फूल आएगा लेकिन यह अटेगा नहीं पूल आपको यह छोटा नहीं अटेगा तो इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा इसमें जगह इस तरह से खाली बीच बीच में छोड़ते हुए इस तरह से इसे सुई धागा की मदद से चारो तरफ से इसमें हम सिल लेंगे सिल लेने के बार आपका यह पुशाग तयार हो जाएगा तो इस तरह से देखिए अगर आप कम फ्लावर इसमें डालना चाहते हैं तो जैसे हम सुरू में बतला है उस तरह से आप डाल कर कम फ्लावर भी बना सकती है हम इस पे बिल्कुल लाश्ट का जो ये लाइनिंग है इस पे हम तीन तीन कल पत्ती को ये तीन पत्ती जो है इसे हम सिलते हुए यहाँ पे देखिए ये बीच में चलाएगा ये दोनों साइड में चलाएगा सिलते हुए इसे हम देखिए इस पर कई फूल यहां पर हम सिल डाले हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आथ, नौ, दश, एक ग्यारह एक ग्यारह फ्लावर यहां पर हमारा लगा है तो इस तरह से आप इसे जिस तरीके से इस पर फ्लावर आप डालना चाहती हैं डाल कर आप सिल सकती हैं कम चाहती है तो कम बना सकती है ज्यादा चाहती है तो ज्यादा डाल सकती है और अभी हम यहां पर यह मोती सिर्फ इसी तरह रखे हुए है इसे हम सुई धागा की मदद से ये मोती भी हम सिल लेंगे तो सिलने के बाद आपका ये पुशाक बिल्कुल कम्प्लीट हो जाता है उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पसंद आया होगा अच्छा लगा होगा तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में